हेलो दोस्तों, आपका हमारे इस वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, हम जब Microsoft Word को यहाँ पर ओपन करते हैं तो आपने यहाँ पर देखा होगा कि ऊपर हमारी जो टेब है वो यहाँ पर व्यू पर जाकर ख़त्म हो जाती है। लेकिन दोस्तों, हम यहाँ पर जब किसी टेबल को लेते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर व्यू के बाद हमारे डिज़ाइन और लेआउट यहाँ पर दो टेब और यहाँ पर बढ़ जाती है। तो आज के हमारे इस वीडियो में हम डिज़ाइन टैब के अंदर जो टेबल स्टाइल है हम उसे यहाँ पर जानने वाले हैं कि हम यहाँ पर टेबल के ऊपर अलग अलग स्टाइल्स को यहाँ पर कैसे अप्लाई कर सकते हैं, हम उनमें कैसे शेडिंग दे सकते हैं, कैसे हम उनमें बॉर्डर को अप्लाई कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पर हमारे इस टेबल स्टाइल्स वाले यहाँ पर सेक्शन में जानने वाले हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, इसलिए आप बिना स्किप किए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने एक टेबल को ले रखा है। तो यहाँ पर इस टेबल पर अलग अलग स्टाइल को अप्लाई करने के लिए हम यहाँ पर इनमें से किसी भी स्टाइल्स को यहाँ पर ले सकते हैं। आप देख सकते हैं कि हम यहाँ पर जिस भी स्टाइल्स के ऊपर लेकर आ रहे हैं हमारे टेबल की स्टाइल्स वहाँ पर चेंज हो रही है। हम यहाँ पर इस वाले बटन पर क्लिक करके यहाँ पर इसमें जितने भी स्टाइल्स हैं उन सभी को यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें अलग अलग कलर की और अलग अलग डिजाइन की यहाँ पर हमें कई सारी टेबल्स डिजाइन मिल रही हैं। तो हम यहाँ पर इनमें से किसी भी स्टाइल को यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं और उसे हम यहाँ पर हमारी टेबल के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर हम यहाँ पे चाहें तो हम यहाँ पर टेबल स्टाइल को यहाँ पर मॉडिफाई भी कर सकते हैं। हम यहाँ पर इनमें से किसी भी एक स्टाइल को यहाँ पर ले लेते हैं। तो अभी हम यहाँ पर इस वाली स्टाइल को यहाँ पर ले लेते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि हम हमारे सिंपल टेबल पर बनी बनाई कितनी सारी स्टाइल्स को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आता है शेडिंग का। तो यहाँ पर हम इस पूरी टेबल को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो पूरी टेबल को यहाँ पर एक साथ सिलेक्ट करने के लिए हम ऊपर इस वाले बटन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर शेडिंग पर जाकर और हम चाहें तो यहाँ पर इसकी शेडिंग का जो कलर है, इसका बैकग्राउंड कलर है, हम उन्हें भी यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम जिस भी कलर के ऊपर यहाँ पर लेकर आ रहे हैं वह कलर हमारे इस टेबल के पीछे पूरे बैकग्राउंड में यहाँ पर हमें अप्लाई होते हुए यहाँ पर दिख रहा है। इसके अलावा दोस्तों, अगर हम चाहें कि हम पूरी टेबल पर इसे अप्लाई ना करें, हमें केवल किसी कॉलम पर, किसी रो पर या ओनली किसी सेल पर ही इसे अप्लाई करना है तो हम उसे भी अलग से कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम इस नेम पर यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर शेडिंग पर जाएंगे। तो यहाँ पर हम जिस भी कलर के ऊपर जाएंगे वह कलर केवल उस सेल पर ही यहाँ पर अप्लाई होगा, पूरी टेबल पर यहाँ पर अप्लाई नहीं होगा। दोस्तों, इसके अलावा हम यहाँ पर किसी भी रो को सिलेक्ट करके या किसी कॉलम को सिलेक्ट करके उस पूरे पर भी यहाँ पर शेडिंग अलग से लगा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगला ऑप्शन आता है बॉर्डर का। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे टेबल में बॉर्डर हमें दिखाई नहीं दे रही है। तो अगर हम यहाँ पर चाहते हैं कि हम इस पर बॉर्डर लगाएं तो उसके लिए हमें यहाँ पर बॉर्डर का ऑप्शन मिल जाता है। हम यहाँ पर चाहें तो किसी सेल या किसी कॉलम या फिर चाहें तो पूरी टेबल पर बॉर्डर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम पूरी टेबल को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर जैसे बॉर्डर पर जाते हैं और हम यहाँ पर ऑल बॉर्डर पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं तो हमारी पूरी टेबल पे यह बॉर्डर अप्लाई हो चुकी है। और अगर हम इस बॉर्डर में यहाँ पर सभी पर बॉर्डर अप्लाई ना करते हुए हम यहाँ पर इसमें बॉटम में, टॉप में, लेफ्ट में, राइट में या फिर इसके केवल आउटसाइड में बॉर्डर लगाना चाहें तो उनका यूज़ भी हम यहाँ पर कर सकते हैं।
और दोस्तों अगर हमें यहाँ पर बॉर्डर को हटाना है तो हमें यहाँ पर नो बॉर्डर का ऑप्शन मिल जाता है। हम इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी पूरी टेबल पे से बॉर्डर हट चुकी है। दोस्तों आपको यहाँ पर टेबल स्टाइल सेक्शन समझ में आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक और हमारे इस वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि हमारे आने वाले ऐसे सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके।